हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel Satish account classes. बच्चों, इस वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो बेटा मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। आज हम बच्चों ग्रेवाल साहब की बुक में केस स्टडी करने जा रहे हैं। टी एस ग्रेवाल साहब की बुक में से हम बच्चों केस स्टडी करने जा रहे हैं और केस स्टडी कर रहे हैं चैप्टर थ्री, जो कि बेसिक कॉन्सेप्ट्स के ऊपर बेस्ड है। उसके ऊपर हम जितने हमने अभी तक कॉन्सेप्ट किए थे उसके ऊपर मैं बच्चों अभी आपको सवाल कराने जा रहा हूँ, केस स्टडी कराने जा रहा हूँ। और ये आपको वहाँ पर बच्चों किस हेड में मिलेंगे, हॉट्स में मिलेंगे और इस तरह के सवाल आपके पेपर में आते ही आते हैं। तो मैं पेज नंबर, मैं यहाँ पर देखिए मैं पेज नंबर लिख रहा हूँ। पेज नंबर है बच्चों थ्री पॉइंट वन नाइन और मैं क्वेश्चन नंबर वन करने जा रहा हूँ और डिस्कस करने जाऊँगा। तो आप ये देखिए अभी फिर दोबारा से जो मैंने आपको बच्चों एग्जाम्पल कराए थे, केस स्टडी कराई करानी है मुझे, उसके बिहाफ पे मैं आपको दोबारा से रिकॉल कराने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया business entity concept and business concept, concept, business entity concept से the business and businessman both are separate and every entry will be recorded as business point of view not businessman point of view. मैंने आपको बताया कि बच्चों अगर ये कॉन्सेप्ट ना होता तो हम बेटा कभी भी अपने अकाउंट्स के अंदर कैपिटल और ड्राइंग की डेफिनेशन नहीं जनरेट कर पाते। इसका मतलब ये हुआ कि हम अगर ये बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट ना होता तो हम कभी भी अपने बिजनेस एक्सपेंस और पर्सनल एक्सपेंस को हम अलग नहीं कर पाते। अब मैं क्वेश्चन नंबर वन आपको केस स्टडी में कराने जा रहा हूँ और मेरा ये क्वेश्चन है, अगर आपके पास बच्चों बुक होगी नहीं तो आप ये देखिए, मैं आपको केस स्टडी में देखिए क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ। आपको ये देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, आप, आप ये ध्यान से देखिएगा, ये फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपको जो क्वेश्चन नंबर वन है, आप ये देखिए मैं इस पे निशान लगा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर वन पे। I think बच्चों आपको भी नज़र आ रहा होगा। सवाल ये है, Rahul the proprietor, Rahul the proprietor of Messrs R K company purchase an air conditioner and install it at his residence. कि राहुल एक प्रोप्राइटर है, उसने एक एसी परचेज किया और उसे इंस्टॉल कर दिया अपने घर के अंदर। And the payment was made by issuing a cheque from the account of Messrs R K company. तो बेटा इसकी जो पेमेंट दी है वो बिजनेस ने पेमेंट दी है। अब अकाउंटेंट ने ये कहा, the accountant debited the drawing account with the amount whereas Rahul is of the view that it should be debited to the fix account. In your view who is correct and why.
तो देखिए बच्चों, एक बात बताइए आप मेरे को, ये घर में एसी लगा है तो जो घर में और इसकी जो पेमेंट हुई है वो चेक से हुई है, बिजनेस ने पेमेंट करी है, पर ये जो एसी इंस्टॉल हुआ है ये आपका बच्चों हुआ है घर के अंदर। तो जो घर में जब एसी लगा तो ये आपने बिजनेस से पैसा निकाला अपने पर्सनल यूज़ के लिए। तो पर्सनल यूज़ के लिए जो पैसा निकाला जाता है उसे हम ड्राइंग कहते हैं। बच्चों अब आपको जो पेपर के अंदर जो सवाल आएंगे वो आपको डायरेक्ट नहीं दिए होंगे, आपको इनडायरेक्टली रूप से केस स्टडी के रूप में सवाल आएंगे। अब स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस आना बंद हो गए हैं। तो इस केस में बेटा अकाउंटेंट ने क्या करा, इसे ड्राइंग माना है, जबकि मालिक ये कह रहा है कि आप इसे फिक्स एसेट मानिए। तो मेरा आंसर होगा बेटा यहाँ पर अकाउंटेंट इज करेक्ट, because ये जो आपका एसी लगा है वो रेजिडेंशियल में लगा है और ये ड्राइंग कहलाएगी, तो हम इसे फिक्स एसेट नहीं मान सकते। तो अकाउंटेंट इज अ करेक्ट। अब देखिए बच्चों, मैंने आपको समझा दिया, अब आपको इसका आंसर देखिए। आंसर में देखो क्या लिखा है, the accountant is correct, the accountant is correct, the accountant is correct because according to the business entity concept, business is separate and distinct from its owner since the air condition has been installed at the residence of the proper proprietor, that is his, underline the word, personal use, and it is drawing by the owner. अब देखिए आपका पहला क्वेश्चन हो गया बच्चों। अब आप क्वेश्चन नंबर टू को देखिए। Which accounting principle requires, which accounting principle requires that the personal expenses of the proprietor or partner should be debited to the drawing account? वो कहता है कि ऐसा कौन सा अकाउंटिंग प्रिंसिपल है जो आपको ये बताता है कि बिजनेस एक्सपेंस, बिजनेस के खर्चे अलग होते हैं और पर्सनल के बिजनेस खर्चे अलग होंगे और पर्सनल खर्चे अलग होंगे। तो बेटा अभी मैंने आपको बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट की डेफिनेशन बता दिया। तो बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट ही ये वो कॉन्सेप्ट है जो आपके पर्सनल एक्सपेंस और पर्सनल एक्सपेंस को ड्राइंग कहता है। तो कौन सा कॉन्सेप्ट हुआ, बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट हुआ, और इसे हम, इसका दूसरा नाम भी है अकाउंटिंग एंटिटी और बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। देखिए आपका क्वेश्चन नंबर टू भी हो गया बच्चों। अब आप क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलेंगे बेटा। थ्री पे देखिए the production of a factory. आप ये चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री पे बेटा, थ्री नंबर क्वेश्चन पढ़िए, आई थिंक आपको नजर आ रहा होगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है production at a factory had to stop for a week due to a labour strike. The owner estimate the loss of production and the likely loss of profit arise out of the situation. He directed the accountant to record the loss in the books of account. Is the owner recording the, recording to the likely loss? Give reason. अब आप बच्चों देखो, आपने मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट पढ़ा। मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट से only those transaction which are recorded in the books of account, only those entry which are recorded in the account which can be converted into the terms of money. तो आप ये देखिए बेटा, इसको हम जो प्रोडक्शन ड्यू टू स्ट्राइक हुआ है इसे हम पैसे में कन्वर्ट नहीं कर सकते, तो इसलिए बेटा मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ये लॉस आप बुक्स में नहीं ले सकते क्योंकि इसे मनी में मेजर नहीं किया जा सकता। अब आप ये देखिए बेटा, आंसर में क्या लिखा है, no the owner is not correct because transaction and event are recorded in the books of account if they can be measure in the money terms and on the basis of evidence. In the present case evidence to the effect of loss or profit does not exist on the basis of which the owner can measure the loss of loss in money terms. तो देखिए बेटा, अगर आपको कॉन्सेप्ट की अच्छी नॉलेज होगी, अगर आपको कॉन्सेप्ट की अच्छी नॉलेज होगी, तभी आप इन तरह के सवालों का जवाब दे पाएंगे। तो आप ये देखिए आपका क्वेश्चन नंबर वन, टू, थ्री, अब आप देखिए फोर क्वेश्चन देखिए बेटा, क्वेश्चन नंबर फोर में लिखा है under which accounting principle quality of man power is not record in the books of account. तो बेटा आपको फटाफट, आपको अगर कॉन्सेप्ट की नॉलेज होगी तो आप फटाफट आंसर दे देंगे कि सर ये मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट है। तो आपको मैंने अभी तक जितने भी कॉन्सेप्ट बता रहे हैं मैं उसके ऊपर बेस बेटा भी आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ। अब आप ये देखिए, अब आप बेटा फिफ्थ क्वेश्चन को हम छोड़ देंगे, अभी हमने नहीं किया है, अभी मैं आपको बताऊंगा। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर। आप ये देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर चलते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर चलते हैं। आप ये देखिए मैं आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स दिखा रहा हूँ बच्चों, आ, थोड़ा सा मैं इसे और बड़ा कर देता हूँ। Question number six, question number six पढ़िए आप। Which concept principle, which concept या principle assume that the business is enterprise will not to be liquidated in the near future. अब बेटा मैं आपको फिर दोबारा से रिकल कराता हूँ, कौन सा ऐसा कॉन्सेप्ट है जो ये बताता है कि हम बिजनेस को नियर टर्म में बंद, लिक्विडेट का मतलब होता है बंद करना, लिक्विडेट का मतलब होता है बंद करना या वाइंड अप करना। तो बेटा आपने गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट में पढ़ा, द गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट से, द गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट से the business are continue for a indefinite period, underline the word indefinite period and no intention to close the business in near future. तो जैसे ही आपको इसको पता होगा तो आपके दिमाग में एकदम स्ट्राइक करेगा कि ये तो सर गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट है। तो देखिए आपके, अगर आपके चार कॉन्सेप्ट के ऊपर आपके फटाफट सवाल हो रहे हैं। अब आप चलिए, अब मैं आपको आगे सवाल कराता हूँ, चलिए आप मेरे साथ। अब आपको ग्रेवाल साहब की बुक ही करनी है बेटा। आप ये देखिए, आप क्वेश्चन नंबर मैं आपको एट कराने जा रहा हूँ बेटा। आप ये देखिए, आप एट क्वेश्चन देखिए बेटा, आप क्वेश्चन नंबर आप एट को पढ़िए बेटा। एट में आपको ये लिखा गया है, ये देखिए एट क्वेश्चन में ये लिखा गया है। आप ये देखिए बच्चों, एट क्वेश्चन में लिखा गया है which accounting principle require the life of business be broken into small interval. तो बच्चों आपको फिर एकदम डेफिनेशन याद आ गई कि सर अकाउंटिंग पीरियड की डेफिनेशन होती है the entire life of the business is broken into the small interval is called accounting period. तो ऐसा कौन सा प्रिंसिपल है जो बिजनेस को स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड करता है? तो उस अकाउंटिंग प्रिंसिपल का नाम है बच्चों अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट। अब आप देखिए, आपको जैसे जैसे मैंने आपको ये चार कॉन्सेप्ट कराए थे, उस चारों कॉन्सेप्ट के ऊपर मैंने आपको सवाल करा दिए हैं। अब आप चलिए, अब हम बच्चों देखिए इसके ऊपर मैं अब आपको एमसीक्यू भी कराने जा रहा हूँ। आप ये देखिए, मैं अब आपको एमसीक्यू कराने जा रहा हूँ, क्योंकि आजकल ट्वेंटी मार्क्स के जो एमसीक्यू हैं बेटा वो पेपर में आ रहे हैं। ट्वेंटी मार्क्स के एमसीक्यू अगर आपके पास किताब नहीं है तो आप ये देखिए आपका ट्वेंटी मार्क्स का जो एमसीक्यू का पोर्शन है वो तभी आप दे पाएंगे बच्चों जब आपके पास पूरे के पूरे आपके पास इसके कॉन्सेप्ट की नॉलेज होगी और आपको तभी आंसर आ पाएगा। अब आप देखिए, आप पहले वाला आप एमसीक्यू पढ़िए। आजकल एमसीक्यू पे बड़ा ही बेटा 20 नंबर के आपके आने हैं, ये तभी आप दे पाएंगे जब आपके पास पूरा थॉरली आपके पास कॉन्सेप्ट की नॉलेज होगी। According to the business entity concept, according to the business entity concept, number एक, the transaction between the business and its owner are not recorded, number एक ऑप्शन। नंबर दूसरी option, transaction between the business and its owner are recorded, consider from to be a one single entry. Option number three, transaction between the business and its owner are recorded from business point of view या नन ऑफ देम। तो बताओ बच्चों, मैं किस आइटम को लॉक करूं? बड़ा ध्यान से सोचना, बड़ा ध्यान से सोचना कि इन चारों ऑप्शंस में मेरी कौन सी ऑप्शन ठीक है। तो बच्चों मैं एक मिनट आपको वे टाइम देता हूं, आप पहले अपने दिमाग के अंदर बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट को लेके आइए कि business entity concept the business and businessman both are separate and every entry will be recorded as business point of view, not businessman point of view. तो देखिए आपको ऑप्शन नंबर जो आपका सी है वो ठीक होगा। तो बेटा मैं बार बार आपको ये कहता हूँ कि आप MCQ, true false, filling the blanks और मैच the following आप तभी कर पाओगे जब आपको कॉन्सेप्ट की बहुत अच्छे से नॉलेज होगी। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपको बच्चों हो गया। अब आप देखिए पहले में आपका जो आंसर आया वो सी आया बच्चों। अब देखिए आप अगला कॉन्सेप्ट पढ़िए, अगला आपको बोल रहा है according to the money measurement concept, according to the money measurement concept, number A, option number A, all transactions and events are recorded, सभी ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड किया जाएगा। Number option B, the all transaction and event which can be estimated in money terms are recorded in the books of account, कि जिनको मनी में एस्टिमेट किया जा सकता है उन्हें रिकॉर्ड किया जा सकता है। The option number three, all transaction and event which can be measure in the terms money, money terms are recorded in the books of account, या इन चारों में कोई नहीं, नन ऑफ दी। तो आपको देखो, आपको मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट की डेफिनेशन दिमाग में लानी है। Only those transaction are recorded in the books of account which are converted into the terms of money, underline the word terms of money, यानी कि measure in the money, estimate नहीं होता बेटा। आपको यह लग रहा था, आपको ये लग रहा होगा कि बी ऑप्शन ठीक है, पर बेटा बी ऑप्शन ठीक नहीं है। आपके यहाँ जो आंसर में जो ऑप्शन आएगा बेटा वो ऑप्शन नंबर आपका सी आ जाएगा। तो देखिए आपके दो एमसीक्यू भी इस तरह से हो गए। अब आप आगे चलिए बेटा, अब मैं आपको आगे इस तरह के सवाल आपको पेपर में आ सकते हैं। अभी तक हमने जितने कॉन्सेप्ट किए हैं बच्चों, हमने उसके ऊपर आपको अभी सवाल करना सिखाया था, हमने आपको केस स्टडी करना सिखाया है। तो अब आप, आपको देखिए मैं आपको एक क्वेश्चन और कराने जा रहा हूँ। आप ये देखिए बच्चों, आप स्क्रीन की तरफ देखिए। आपके पास अगर किताब नहीं है तो मैं आपको किताब में दिखा रहा हूँ। आप थोड़ा सा बच्चों, मेरे को थोड़ा सा, आ, प्रॉब्लम आती है, थोड़ा सा मुझे फोकस करना है, तो मैं ये देखिए, ये क्वेश्चन नंबर है बच्चों, आ, हाँ ये देखिए बच्चों, मैं question number fifth six seventh question कराने जा रहा हूँ। आप ये देखिए फिफ्थ सिक्स सेवन्थ क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ। According to the going concern concept a business is viewed as having, इसके अंदर चार ऑप्शन है, a limited life, a very long life and indefinite life and none of these. तो बच्चों आप बताइए, आप बताइए कन-, कनव, इसका आंसर क्या होगा? आप जल्दी जल्दी बताइए। और आपने गोइंग कंसर्न कंसेप्ट के बारे में पढ़ लिया है तो आप जल्दी जल्दी बताएंगे। गुड बेटा कनव, आपने बहुत अच्छा आंसर दिया। आपने बोला कि सर इसका आंसर इनडेफिनेट पीरियड होगा, बिल्कुल सही। और एक बच्चे ने जवाब दिया सर वेरी लॉन्ग लाइफ। नहीं बेटा, ये आंसर नहीं है, क्योंकि आपने जब गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट पढ़ा तो उसमें हमने ये बोला कि गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट से the business has continue for a indefinite period. मैं बार बार आपको बोल रहा था indefinite period and no intention to close the business in near future. तो देखिए एक एक शब्द का कितना इंपॉर्टेंस है बेटा, एक शब्द के बदले में आंसर की नेचर चेंज हो जाती है। तो चलिए आपको ये भी बच्चों समझ में आ गया। अब मैं आपको बच्चों एक नया कॉन्सेप्ट कराऊंगा, उस कॉन्सेप्ट का नाम है कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल। उसका नाम है, पहले मैं आपको ये बात समझाता हूँ कि कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है। तो देखिए आप, आपको मैं जो जो चीज़ मैंने कॉन्सेप्ट कराए थे बेटा, उस पर बच्चों मैंने आपको सवाल करा दिया है। अब मैं आपको दूसरा कॉन्सेप्ट कराने जा रहा हूँ, that is called consistency principle या कंसिस्टेंसी अजम्पशन। कंसिस्टेंसी अजम्पशन बेटा क्या होती है, आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ बेटा। कंसिस्टेंट का हिंदी में मीनिंग क्या होता है कि आप शुरू से बहुत अच्छा पढ़ते आ रहे हैं, आपका रिजल्ट थ्रू आउट नर्सरी से लेके अब तक 90% रहा, तो आपके बारे में लोग ये कहेंगे कि देखिए इस बच्चे में कितनी कंसिस्टेंसी है, थ्रू आउट लाइफ में इसने बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है। अब मैं आपको एक और एग्जांपल भी देता हूँ। बच्चों हम मैच देखने जाते हैं तो मैच के दौरान में हमारे पास एक, अ, स्ट्राइक रेट आता है हर प्लेयर का। तो स्ट्राइक रेट आपको ये बताता है कि इसने हर मैच में कैसे कैसे परफॉर्म करा, कि भाई हर मैच में इसने कंसिस्टेंटली कम से कम 15 रन तो बनाए हैं। तो कंसिस्टेंसी मतलब का मतलब होता है स्थिरता, कि भाई कितनी उसके अंदर आप उस पर विश्वास कर सकते हैं, रिलाई कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको अकाउंटिंग टर्म के ऊपर आपको कंसिस्टेंसी का प्रिंसिपल मैं बच्चों आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए आप क्या कर, कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप ये देखिए, कंसिस्टेंसी का मतलब हुआ बच्चों कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि कंसिस्टेंसी अजम्पशन का मतलब होता है कि अगर अकाउंट्स के अंदर किसी चीज़ के दो तरीके हैं, अगर अकाउंट्स में किसी चीज़ के दो मेथड हैं, अगर आपने किसी साल में एक मेथड अडॉप्ट करा तो आपको अगले साल में भी वही मेथड अडॉप्ट करना है। और ये इसलिए ज़रूरी होता है कि आपको कंपैरिजन करने में आसानी होती है। सर आपने ये क्या बता दिया, हमें कुछ समझ नहीं आया। तो बेटा मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। अब आपने, अब आपने कॉमर्स स्ट्रीम अडॉप्ट करी है तो मैं आपका कंपेयर कॉमर्स स्टूडेंट के साथ ही कर सकता हूँ। मैं आपका कंपेयर बच्चों साइंस के स्टूडेंट के साथ भी नहीं कर सकता और ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट के साथ भी नहीं कर सकता। तो कंसिस्टेंसी अजम्पशन मुझे ये बताती है, और ये मैं तभी कंपेयर कर पाऊँगा जब दोनों ने सेम स्ट्रीम ली होगी। तो सेम स्ट्रीम लेने का मतलब है कि मैंने सेम मेथड से सेम बच्चों को मैं कंपेयर करने जा रहा हूँ। इसका मतलब कंसिस्टेंसी अजम्पशन का मतलब ये है, कंसिस्टेंसी अजम्पशन का मतलब ये है कि अगर अकाउंट्स में किसी चीज़ के निकालने के दो तरीके हैं, जैसे आप लोगों ने मैथ्स में पढ़ा कि आपको एक सवाल को निकालने के दो तरीके हैं, आप दोनों में से कोई सा मेथड भी ले सकते हो as per your choice, as per your, your choice. तो बेटा आपके दोनों ही आंसर सही माने जाएंगे। बट अकाउंटेंसी में बच्चों ऐसा नहीं है। अकाउंटेंसी में अगर आपने अपनी प्रिंसिपल, जिस अकाउंट्स में अगर एक चीज़ के दो तरीके हैं, यानी कि मेथड ए और मेथड बी दोनों तरीके हैं, तो अगर आपने मेथड ए फर्स्ट ईयर में फॉलो कर लिया तो अगले साल भी आपको मेथड बी ही, मेथड मेथड ए ही फॉलो करना पड़ेगा। आप मेथड बी पे शिफ्ट नहीं हो सकते बेटा। वो इसलिए कि उसमें आपको फिर कंपेयर करने में अकाउंट्स में मुश्किल आती है कि अगर आपने एक साल इलेवेंथ आपने कॉमर्स से पढ़ी और फिर ट्वेल्थ आपने साइंस से पढ़ी पढ़े हुए, तो बेटा आपके रिजल्ट को कंपेयर करना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा। इवन दूसरे बच्चों के साथ भी कंपेयर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ये तो था इन लेमैन। अब मैं आपको कंसिस्टेंसी अजम्पशंस की डेफिनेशन बताता हूँ बेटा कि according to the consistency assumption आपने अगर एक बार कोई प्रैक्टिस अडॉप्ट कर ली, accounting practice, accounting practices once selected, अगर एक बार आपने कोई अकाउंटिंग प्रैक्टिस सेलेक्ट कर ली एंड अडॉप्ट कर ली, adopt should be applied consistently year after year. Consistency principle आपको ये कहता है कि अगर एक बार आपने कोई पॉलिसी या कोई फार्मूला आपने अप्लाई कर दिया तो ईयर टू ईयर आप यही करते जाएंगे। और इसका फ़ायदा बच्चों ये होगा कि कल को आपको अगर कंपेयर करना पड़े तो आप इजीली कंपेयर कर सकते हैं। तो इसका इसका जो लॉजिक है वो ये है। प्लस बेटा अब मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। जैसे बच्चों आप आगे एक चैप्टर आएगा डेप्रिसिएशन का, एक आपका चैप्टर आएगा डेप्रिसिएशन का, और डेप्रिसिएशन की डेफिनेशन मैंने बताई थी बेटा, और अगर नहीं बताई तो मैं दोबारा बता देता हूँ। बेटा डेप्रिसिएशन की, डेप्रिसिएशन का मतलब होता है वैल्यू गिरना। बेटा डेप्रिसिएशन मतलब अगर मान लो बच्चों आपने एक, आपके पापा ने इस साल एक कार ली, आपके पापा ने इस बार एक बार कार ली पंद्रह लाख रुपए की, तो बेटा अगले साल वो क्या पंद्रह लाख की रहेगी? नहीं सर, उसकी वैल्यू गिर जाएगी। अब बेटा जितनी वो वैल्यू गिर जाती है उसे हम बोलते हैं बेटा डेप्रीसिएशन। उसे क्या बोलते हैं? डेप्रिसिएशन। I think बच्चों मुझे जहाँ तक याद आ रहा है कि मैंने आपको डेप्रिसिएशन की वैल्यू, डेप्रिसिएशन की आपको मैंने डेफिनेशन नहीं बताई, तो देखिए मैं आपको यहाँ पर डेप्रिसिएशन की डेफिनेशन बता रहा हूँ। डेप्रिसिएशन का मतलब होता है बच्चों, आप अपनी कॉपी में लिख देना, fall in the value of asset is called depreciation. Depreciation. और बच्चों आपको डेप्रिसिएशन निकालने के हमारे अकाउंट्स में दो तरीके हैं। एक तरीके को शॉर्टकट को बोलते हैं एस एल एम मेथड और दूसरे तरीके को बोलते हैं बेटा डब्ल्यू डी मेथड। इसका पूरा नाम बाद में हम डिस्कस करेंगे। अब आप देखिए, अब आपको मैं इस चीज़ से यहाँ कोरिलेट कर रहा हूँ। अब मैं इस चीज़ को आपको कोरिलेट कर रहा हूँ कि देखिए मैंने आपको कंसिस्टेंसी बताया कि अगर आपने डेप्रिसिएशन का मेथड अपनी बुक्स के अंदर एस एल एम मेथड लगाया, यानी कि मेथड नंबर वन लगाया है, तो आप अगले साल भी एस एल एम मेथड लगाएंगे, तीसरे साल भी एस एल एम मेथड लगाएंगे। आप डब्ल्यू डी वी मेथड के ऊपर शिफ्ट नहीं कर सकते, क्योंकि अदरवाइज़ क्या होगा बेटा, आपका एक साल का डाटा, एक साल का फाइनेंशियल डाटा को दूसरे साल के डाटा के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता। तो बच्चों आपको ये याद रखना है। तो इसलिए कंसेंसस, कंसिस्टेंसी अजम्पशन ने आपको ये बताया कि अगर accounting, accounting practice and selected and adopted should be applied consistently year to year after year. इसका मतलब अगर आपने एक मेथड को अडॉप्ट कर लिया तो आप अगले साल भी सेम मेथड को अडॉप्ट करेंगे। पर अब मेरा सवाल ये है बच्चों कि क्या, कि क्या हम कभी मेथड चेंज नहीं कर सकते? क्या कभी हम मेथड चेंज नहीं कर सकते? क्या हम ज़िंदगी भर एक ही मेथड से काम करेंगे? तो बेटा आंसर होगा नहीं। तो सर ये क्या, अभी तो आपने बोला कि मेथड को एक बार बना लिया तो वही होगा। नहीं बेटा, इसकी कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, इसकी कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, एक्सेप्शंस टू द रूल. अब मैं आपको एक सवाल कहता हूं बच्चों, आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को क्या हुआ था? आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को क्या हुआ था? तो एकदम आपके दिमाग में स्ट्राइक होगा कि सर इस दिन तो माननीय प्रधानमंत्री ने नोटबंदी कर दी थी। तो आप ये बताइए, पहले हमारी इकॉनमी, पहले हमारी इकॉनमी जो पुराने नोटों में डील कर रही थी, यानी कि पुराने मेथड से इकॉनमी चल रही थी, वो 8 नवंबर 2016 के बाद नए नोटों में चली कि नहीं चली? हाँ सर चली। क्या उस दिन के बाद 8 नवंबर के बाद पुराने नोटों को वैलिड माना गया? सर बिल्कुल नहीं माना गया, बिल्कुल नहीं माना गया। तो बताओ वो मेथड चेंज हो गया कि नहीं हो गया कि हम पहले इकॉनमी में पुरानी करेंसी से डील कर रहे थे, पर 8 नवंबर 2016 के बाद हमने नई करेंसी में काम करना शुरू कर दिया। तो बेटा ये एक्सेप्शन हो गई कि नहीं हो गई कि अगर लॉ चाहे, अगर लॉ चाहे तो बेटा अकाउंटिंग प्रैक्टिस चेंज हो सकती है। एक्सेप्शन मतलब प्रैक्टिस कंसिस्टेंसी की एजम्पशन है कि इसका जो पहला एग्जम्पशन हुआ वो क्या हुआ बच्चों? पहला एग्जम्पशन हुआ कि method can be change. Exception क्या होगी बेटा? Methods can be changed. Method change किया जा सकता है अंडर वच किस किस कंडीशन में किया जा सकता है बेटा एक्सेप्शन का? If required by law. If required by law, अगर लॉ चेंज कर दे कि अब आप स्ट्रेट लाइन मेथड अडॉप्ट नहीं करेंगे तो आपको मजबूरन आपको बेटा शिफ्ट होना पड़ेगा मेथड बी के अंदर। अब आप दूसरा देखिए बेटा, if required by accounting standard, if required by accounting standard. अब आपको मैं यहाँ पे ये वर्ड समझाने जा रहा हूँ, what do you mean by accounting standard. अब बेटा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या होता है? बेटा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बारे को बताने से पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताता हूँ। बेटा आप और मैं, बच्चों आप और मैं अकाउंटेंट हैं, हम दोनों चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। हमने क्या किया, आपने मेथड ए से सवाल किया और मैंने मेथड बी से सवाल किया, क्योंकि दोनों ही मेथड एक्सेप्टेबल थे। तो मैं कहता हूँ कि मेरा मेथड ज़्यादा बढ़िया है और आप कहते हो मेरा मेथड ज़्यादा बढ़िया है, और हम दोनों में झगड़ा हो जाता है बेटा कि who is the best, who is the best. तो बेटा हमारे देश के अंदर एक संस्था है जिसे हम बोलते हैं institute of chartered accountant of India, I C S A I, I C I, जो कि बेटा नई दिल्ली में है। हम उनके पास जाते हैं कि हमारी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करो। मैंने कहा कि मेरा मेथड बढ़िया है और उन्होंने कहा मेरा मेथड बढ़िया है। तो वहाँ पर सभी चार्टर्ड अकाउंटेंट को बुला लिया गया और मीटिंग हुई। तो बच्चों उसमें आपके वाला जो मेथड था वो ज़्यादा मोर अप्रोप्रिएट मेथड था, मोर अप्रोप्रिएट मेथड था और आपका मेथड जीत जाता है। तो बेटा अब इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट ये कहती है कि अब आगे से लड़ने की ज़रूरत नहीं है, आगे से लड़ने की ज़रूरत नहीं है। अब जो आपने मेथड बनाया था वो बेटा एक रूल बन जाएगा एंड that rule या गाइडलाइन बन जाएगी। That rules and guidelines is called accounting standard.
और ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है बेटा Institute of Chartered Accountant of India issue करता है। तो जो इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट, आप आगे पढ़ेंगे कि इसका मतलब क्या हुआ कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है is the rules and guidelines issued by the Institute of Chartered Accountant of India. ये किस लिए किया गया? ताकि आपकी किताबों में यूनिफॉर्मिटी आए, डिस्क्रिपेंसी दूर हो जाए। तो अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ये कहता है कि अब मैथ कोई भी चीज़ के अगर दो मेथड थे, अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ये कहता है कि नहीं, अब ये वाला मेथड ज़्यादा अप्रोप्रिएट है और वो ये रूल में कन्वर्ट हो जाएगा। ये रूल में कन्वर्ट होने के बाद और accounting standard is mandatory for all the organisation. तो बेटा अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहता है तो हमें मजबूरन अपना मेथड चेंज करना पड़ सकता है। अब आपको मैं तीसरा बताता हूँ बेटा। तीसरा है, हम मैं मेथड को चेंज कर सकता हूँ। कब चेंज कर सकता हूँ? For better presentation of financial statement. अगर आपको आपके मेथड चेंज करने से आपके फाइनेंशियल जो है स्टेटमेंट वो अच्छी पोजीशन पे दिख जाती हैं <coughs> तो भी आप मेथड को चेंज कर सकते हो। इसका मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, आप भी हंसोगे बच्चों। बच्चों आज तक मैं पोंड्स की क्रीम लगा रहा था गोरा होने के लिए, पर एक बाज़ार में एक नई क्रीम आई लैक्मे की, कि अगर आप लैक्मे की क्रीम लगाओगे तो आप ज़्यादा गोरे नज़र आ जाओगे। तो बच्चों देखो, मैं पोंड्स की क्रीम को छोड़कर लैक्मे की क्रीम लगाने लग जाऊंगा, क्योंकि अब इस क्रीम को लगाने से मैं अच्छा दिखने लगूंगा। इसी तरह अच्छा गोरा लिखने लग जाऊंगा। तो इसी तरह अगर मेरे को मेथड चेंज करने से मेरी पोजीशन बेटा फाइनेंशियल पोजीशन अगर इम्प्रूव हो जाती है, बेटर प्रेजेंटेशन होती है, बेटर प्रेजेंटेशन अच्छी लगती है, तो बेटा मैं मेथड चेंज कर सकता हूँ। तो देखो बच्चों, ये आपको मैंने कंसिस्टेंसी अजम्पशन के बारे में बहुत डिटेल में आपको बता दिया। तो बच्चों आप इसे अपनी कॉपी पे लिख लेना। और अब देखिए मैं इसके ऊपर आपको सवाल कराने जा रहा हूँ कि आपको इसको पेपर के अंदर आपको कैसे सवाल मिलेंगे। तो आप ये देखिए, अब मैं आपको देखो बच्चों ये आपने उतार लिया होगा। अब आप आ जाइए बेटा मेरे साथ। ये देखिए, अब आप बच्चों मैं आपको सवाल करा रहा हूँ। आपको देखिए बच्चों, मैं ये वाला सवाल करा रहा हूँ, आप, आपको मैं निशान लगा रहा हूँ बच्चों, आपकी किताब में होगा। ये देखिए आप बच्चों, ये वाला क्वेश्चन देखिए, और ये वाला क्वेश्चन कह रहा है according to which of the following accounting concept even the proprietor of the business is treated as creditor to the extent of his capital. कि ऐसा कौन सा, इसका मतलब इसका भाव, इसका अर्थ क्या है, इसका मीनिंग क्या है, कि आपको ऐसा कौन सा कॉन्सेप्ट बताता है कि बिजनेस और बिजनेसमैन अलग अलग है, यानी कि बिजनेस अलग है और बिजनेस ने पैसा ले रखा है और जिससे पैसा लिया होता है वो लाइबिलिटी होती है। आज मैं आपको यहाँ पर एक बात और बताता हूँ बेटा, जब हमने ये पढ़ा कि बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट से the business and businessman both are separate and every entry will be recorded as business point of view not businessman point of view, तो आप ये देखिए बिजनेस ने, मैंने आपको पहले दिन क्या स्टेटमेंट दी थी, बिजनेस ने राम से पैसा लिया, बिजनेस ने राम से पैसा लिया, तो बिजनेस ने जो राम से पैसा लिया तो बेटा उसे हम कैपिटल बोलते हैं, और ये पैसा लिया है तो ये उधारी पैसा लिया है, तो कि दोनों अलग अलग हैं, तो बेटा ये क्या बनेगी, कंपनी की लायबिलिटी बनेगी। आज आपको ये अच्छे समझ में आ गया होगा। और ये कंपनी की जो लायबिलिटी बनेगी बेटा, ये बनेगी इंटरनल लायबिलिटी। ये कौन सी लायबिलिटी बनेगी, ये इंटरनल लायबिलिटी बनेगी। तो देखिए आप में अंदर ऑप्शन नंबर ए में है money measurement concept, option number B में है कॉस्ट कॉन्सेप्ट, ऑप्शन नंबर थ्री में है ड्यूल कॉन्सेप्ट और ऑप्शन नंबर चार में है बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। तो आपका ऑप्शन नंबर चार ही आपका आंसर माना जाएगा। अब आप ये देखिए बच्चों, आपको अब मैं ये अगला क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ। ये देखिए बच्चों, आपको ये दस ग्यारह बारह नंबर क्वेश्चन मैंने आपको लाल पेन से लगाया है बच्चों, आपको दिख रहा होगा, उसमें लिखा गया है X X the follows of the written down value method of depreciation machinery year after year due to comparability, convenience, consistency या ऑल ऑफ दीज. तो बताओ बच्चों आपका ये आंसर क्या होगा। आप मुझे दो मिनट का टाइम बताओ, आप आपको मैं दो मिनट का टाइम देता हूँ, आप अपने दिमाग में लगाइए बच्चों। तो देखिए अभी हमने कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल पढ़ा, तो बेटा मेरा होगा, होगा option number C consistency. Consistency principle आपको ये सिखाता है कि अगर आपने एक बार कोई प्रिंसिपल अडॉप्ट कर लिया तो ईयर टू ईयर आप उसे चेंज नहीं कर सकते unless until if required by law, if required by accounting standard और for better presentation of profit. तो बच्चों ये देखिए अब मैंने आपको जितने सवाल कराने थे आपको करा दिए। और अब आपको देखिए बच्चों इतना करने के बाद आप फिर दोबारा से पुराना भी रिवीजन करेंगे। अगली क्लास में मैं आपको एक नया कॉन्सेप्ट लेके चलूँगा। तो चलिए आज की क्लास हम बेटा यहीं ख़त्म कर देते हैं। ओके बेटा, थैंक यू बेटा।